Hello guys, welcome to daily current capsule. This is Divyansh और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सितंबर मंथ के current affairs का तीसरा पार्ट। दो पार्ट ऑलरेडी आ चुके हैं, आपने नहीं देखे हो तो देख लीजिएगा। And without any further delay इस वीडियो को भी हम स्टार्ट करते हैं। What is the name of the seventh and the last stealth frigate of project 17A? आपने इसके बारे में पढ़ा होगा, कई एग्जाम्स में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आ चुके हैं प्रोजेक्ट 17A से रिलेटेड, और इसमें सात स्टेल्थ फ्रिगेट्स लॉन्च की गई हैं अभी तक। उन सब के नाम आपको पता होने चाहिए। सबसे पहली थी नीलगिरी, फिर हिमगिरी, उदयगिरी, दूनागिरी, तारागिरी, विंध्यगिरी और अब सातवीं और आखिरी जो लॉन्च की गई है महेंद्रगिरी। इन सारी ही फ्रिगेट्स के नाम बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो इन्हें ध्यान से याद कीजिएगा। Which scheme has recently been started by Patna Municipal Corporation for the common people? Patna Municipal Corporation और Ministry of Environment, Forest and Climate Change, इन दोनों ने मिलकर ये स्कीम स्टार्ट की है जिसका नाम है कैश फॉर वेस्ट स्कीम। ये एक बहुत अच्छी स्कीम है जिसके अंडर होगा ये कि आप इनके पास कूड़ा लेकर जाइए और उसके बदले में आपको पैसे देंगे। इन्होंने प्रॉपर एक लिस्ट बना रखी है कि कौन सा सामान कितने रुपए का मिलेगा आपको, मतलब कितने का जाएगा। और इसकी, इसके लिए इन्होंने एम आर एफ सेटअप कर रखा है, यानी कि एक मटीरियल रिकवरी फैसिलिटी है जिसकी डेली की कैपेसिटी है दो टन ड्राई वेस्ट की और डेढ़ टन वेट वेस्ट की। और इसे पिंक एम आर एफ बोला जाता है क्योंकि यहाँ का जो स्टाफ है, जो यहाँ के वर्कर्स हैं, वो सब वुमेन्स हैं, इसलिए इसे पिंक एम आर एफ बोला जाता है। एम आर एफ यानी कि मटीरियल रिकवरी फैसिलिटी। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। Where is the world's highest fighter airfield being developed? दुनिया की सबसे ऊंची फाइटर एयरफील्ड बनेगी लद्दाख में। लद्दाख में नयोमा नाम का एक विलेज है, ये आपको लद्दाख के सदर्न एरिया में मिलेगा और बी आर ओ इसे बनाएगा। ऑब्वियसली जितने भी बॉर्डर रीजन्स में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है उसे बी आर ओ ही बनाता है। और अभी थोड़े टाइम पहले ही बी आर ओ के जो लेफ्टिनेंट जनरल हैं राजीव चौधरी, उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि 2008 के आसपास बी आर ओ का जो बजट था वो 3000 करोड़ था, जिसकी वजह से इंफ्रास्ट्रक्चर ज़्यादा डेवलप नहीं हो पा रहा था india में। और पिछले कुछ सालों में बजट में भी बहुत बढ़ोतरी हुई है, जैसे 2019-20 में जो बजट था वो 12,000 करोड़ के भी पार था, 12,300 कुछ करोड़ रुपए इनका बजट था बी आर ओ का, जिसकी वजह से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में भी तेज़ी आई है। ठीक है, तो आप ये याद रखिएगा, वर्ल्ड की जो हाईएस्ट फाइटर एयरफील्ड बनाई जाएगी वो लद्दाख में बनेगी। NABARD has signed an agreement to promote data driven innovation with whom? NABARD, NABARD यानी कि National Bank for Agriculture and Rural Development, इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे मुंबई में। इन्होंने यूएनडीपी india के साथ मिलकर ये एग्रीमेंट साइन किया है। यूएनडीपी यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे न्यूयॉर्क में। न्यूयॉर्क में ही आपको यूनाइटेड नेशन के भी हेडक्वार्टर मिलेंगे, साथ ही UNICEF, United Nation International Children's Emergency Fund, इसके हेडक्वार्टर्स भी आपको न्यूयॉर्क में मिलेंगे। तो इन दोनों ने मिलकर, नबार्ड और यूएनडीपी ने मिलकर ये एग्रीमेंट साइन किया है। इसमें करेंगे क्या, ये डेटा ड्रिवन इनोवेशन, इसमें दोनों के पास जितना भी डेटा है एग्रीकल्चर से रिलेटेड ये एक दूसरे को शेयर करेंगे, साथ ही ओपन सोर्स से और डेटा कलेक्ट करेंगे जिससे ये, अ, india के अंदर एग्रीकल्चर को और बेहतर बना पाए। ठीक है, तो याद रखिएगा नाबार्ड और UNDP। Who has become the fastest Indian spinner to take 150 wickets in one day international cricket? ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना, इसमें पूछा है फास्टेस्ट इंडियन स्पिनर। स्पिनर जब पूछा जाएगा तो kuldeep yadav का नाम आएगा, क्योंकि kuldeep yadav ने 88 मैचेस में 150 विकेट लिए हैं। लेकिन अगर फास्टेस्ट बॉलर का पूछा गया है, पेसर या स्पिनर नहीं है उसमें, तो उसमें मोहम्मद शमी का नाम आएगा, क्योंकि उन्होंने 80 मैचेस में 150 विकेट लिए हैं। तो याद रखना फास्टेस्ट स्पिनर हैं kuldeep yadav और फास्टेस्ट बॉलर हैं मोहम्मद शमी। इसके साथ ही आपको ये भी पता होना चाहिए कि virat kohli ने fastest 13,000 run one day international में अपने पूरे कर लिए हैं। एक दिवसीय मैच में सबसे तेज़ 13,000 रन, इससे पहले सचिन तेंदुलकर के थे, उन्होंने 321 इनिंग्स में बनाए थे, लेकिन virat kohli ने 267 इनिंग्स में ही 13,000 रन अपने पूरे कर लिए हैं। तो दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा इन्हें। Which aircraft manufacturer has started the delivery of C-295 transport aircraft to the Indian Air Force? Indian Air Force ने ऐसे 56 प्लेन्स का ऑर्डर दिया था एयरबस कंपनी को, जिसके लिए 21,935 करोड़ का ये प्रोजेक्ट साइन किया गया था। इसमें जो सबसे पहला C two ninety five transport aircraft है वो तैयार हो गया है और वो india में आ रहा है। ऐसे ही टोटल 16 एयरक्राफ्ट बिल्कुल तैयार करके india में भेजे जाएंगे, लेकिन जो बाकी के एयरक्राफ्ट होंगे उन्हें india में ही लाके मैन्युफैक्चर किया जाएगा, गुजरात में, वडोदरा में, टाटा की फैसिलिटी के अंदर। और एयरबस का कोई आपसे पूछे कि कौन से देश की कंपनी है, तो 4 देश हैं जिनके पास एयरबस के शेयर्स हैं, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन और यूके। और इसकी जो डिलीवरी हमें मिली है वो भी हमें स्पेन से मिली है। तो आप ये याद रखना कि 2025 तक हमें ये 16 प्लेन्स मिलेंगे और इसके बाद जो india में मैन्युफैक्चर होंगे वो 2031 तक जाकर पूरे होंगे। Researchers have discovered white sambar in which wildlife sanctuary? ये वैसे तो अपने नॉर्मल कलर में ही होते हैं, लेकिन ये वाइट स्किन पिगमेंटेशन की वजह से है और ये बहुत ही रेयर होते हैं दिखने। इससे पहले 2014 में दिखा था एक ऐसा बांदीपुर नेशनल पार्क में, जो कि कर्नाटका में है। और ये वाला जो दिखा है ये भी कावेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में मिला है, ये भी कर्नाटका में है। कर्नाटक में वैसे बहुत सारे नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, उनके नाम भी आपको पता होने चाहिए, जैसे कि नागरहोले नेशनल पार्क है, बनेरघट्टा नेशनल पार्क है, Bandipur national park, Kudremukh national park, Anshi national park, ऐसी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी बहुत सारी हैं। Bhadra wildlife sanctuary, Kaveri wildlife sanctuary, Brahmagiri wildlife sanctuary, ऐसे तो बहुत सारी हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं आप सारी याद करें। जो इंपॉर्टेंट होती हैं, जो न्यूज़ में रेगुलर आती रहती हैं, जहाँ पर कुछ ना कुछ होता रहता है, कोई नया ऐसी कोई सा जानवर मिल गया हो तो वो आप याद कर सकते हैं। ठीक है, तो ये याद रखिएगा कि कावेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में ये वाइट सांबर मिला था अभी।
When is National Hindi Day celebrated? ये वाला क्वेश्चन कितने एग्जाम्स में कितनी ही बार आ चुका है, लेकिन अभी भी ऐसे बहुत लोग हैं जिन्हें इसके बारे में नहीं पता रहता। 14 सितंबर को नेशनल हिंदी डे मनाया जाता है और सबसे पहले 1953 में मनाया गया था ये। इंटरनेशनल हिंदी डे 10 जनवरी को मनाया जाता है। हम नेशनल हिंदी डे की बात कर रहे हैं। ये क्यों मनाया जाता है ये मैं आपको नहीं बताऊंगा। जिन लोगों को पता है बहुत अच्छी बात है, जिन्हें नहीं पता वो गूगल पे जाकर सर्च करना, क्योंकि खुद जाके ढूंढने से चीज़ जल्दी याद हो जाती है और याद करने के बाद फिर आकर कमेंट में लिख के मेरे को बताना कि क्यों मनाया जाता है, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। In which state did pm modi lay the foundation stone of petrochemical complex and refinery expansion project? इस प्रोजेक्ट के लिए 49,000 करोड़ एलोकेट किए गए हैं और ये बीपीसीएल के अंडर बनाया जाएगा। बीपीसीएल यानी कि भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। इसे मध्य प्रदेश में बनाया जाएगा बीना रिफाइनरी में। बीना रिफाइनरी की अभी तक की जो कैपेसिटी थी वो 7.8 मिलियन टन्स थी, जो इसके बाद बढ़ाकर जिसे 11 मिलियन टन्स कर दिया जाएगा। मध्य प्रदेश वैसे भी अब न्यूज़ में रहने वाला है क्योंकि दिसंबर में उसके चुनाव होने वाले हैं। तो अभी के लिए वहाँ के सीएम शिवराज सिंह चौहान हैं और वहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं Mangubhai Patel. In which country India has opened an embassy? अभी थोड़े टाइम पहले ही india और आसियान की एक समिट हुई थी जिसमें pm modi ने अनाउंस किया था कि हम तिमोर लेस्ते में एक एम्बेसी खोलने वाले हैं। ये 13 लाख की आबादी वाला छोटा सा देश है जो आपको मिलेगा इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। इसकी कैपिटल है Dili, D I L I, Dili. Currency ये यूज़ करते हैं डॉलर, और अभी के लिए इन्हें आसियान का ऑब्जर्विंग मेंबर का स्टेटस मिला हुआ है। ASEAN association of South East Asian nation, ये ग्रुप है 10 कंट्रीज़ का, लेकिन अभी के लिए पापुआ न्यू गिनी और तिमोर लेस्ते इन दोनों देशों को आसियान ने ऑब्जर्विंग मेंबर का स्टेटस दे रखा है। In which country the death toll due to floods after Hurricane Daniel has reached almost 5300? Hurricane Daniel ये भी थोड़े टाइम पहले ही मेडिटरेनियन सी में ओरिजिनेट हुआ था। यहाँ इसने सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्शन लीबिया में पहुंचाई है। लीबिया के अलावा ग्रीस, तुर्की और बुल्गारिया में भी इसके कुछ, अ, नेगेटिव इफेक्ट्स देखने को मिले हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्शन है वो लीबिया में इसने कॉज की है। लीबिया एक अफ्रीकन कंट्री है जो बिल्कुल आपको इजिप्ट के बराबर में मिलेगा। लीबिया की कैपिटल है त्रिपोली और यहाँ की पॉपुलेशन अराउंड 68 लाख के आसपास है। इसके साथ ही एक पॉइंट और याद रखिएगा कि मेडिटरेनियन सी के अंदर जब कोई हरिकेन बनता है तो उसे मेडिकेन बोला जाता है। ये शॉर्ट फॉर्म है मेडिटरेनियन हरिकेन की। तो ऐसी छोटी-मोटी टर्मिनोलॉजीज पूछ लेते हैं एग्जाम्स में, इसलिए आपको पता होनी चाहिए।
Which city has topped the clean air survey 2023? 2023 का ये सर्वे आया है। ये तीन कैटेगरी में बनाया जाता है, इसके बारे में आपको बताना चाहिए। सबसे पहला जिसमें तीन लाख से कम पॉपुलेशन हो उन शहरों की, दूसरा जिसमें तीन लाख से दस लाख के बीच में हो पॉपुलेशन, और तीसरा जिसमें एक मिलियन यानी दस लाख से ज़्यादा पॉपुलेशन हो। तो ये वाला जो है, जो दस लाख से ज़्यादा पॉपुलेशन था उसका मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें इंदौर ने पहली पोजीशन सिक्योर करी है, दूसरे नंबर पे आया है आगरा और तीसरे नंबर पे है थाने। तो ये एक मिलियन से ज़्यादा पॉपुलेशन वाली कैटेगरी का था। जो दूसरी कैटेगरी है दस, तीन से दस लाख वाली, उसमें महाराष्ट्र में जो अमरावती है उसने पहली पोजीशन अपने सिक्योर करी है। और जो तीसरी कैटेगरी है तीन लाख से कम वाली, उसमें हिमाचल प्रदेश के दो टाउन हैं, परवानो और कला अम्ब, इन दोनों ने पहली पोजीशन सिक्योर करी है। तो वैसे इतना डीप में नहीं पूछेंगे जहाँ तक है, आपको एक मिलियन से ज़्यादा वाली पॉपुलेशन का आइडिया होना चाहिए कि इंदौर ने ये पहली पोजीशन इसमें अपनी सिक्योर करी है। Who has won the title of fifth National Wheelchair Rugby Championship 2023? इस चैंपियनशिप को ऑर्गेनाइज किया था इंडियन रग्बी फुटबॉल यूनियन ने, जिसे इस साल महाराष्ट्र ने जीता है। महाराष्ट्र ने फाइनल में कर्नाटका को इकतीस दस से हराया है। इसमें टोटल चौदह टीमों ने भाग लिया था, जिसमें नंबर वन पर तो आपकी महाराष्ट्र है, दूसरे पे कर्नाटका और तीसरे पे है Bihar. Which is the first Indian movie to launch a song on Time Square? अभी हाल ही में एक मूवी आई थी the vaccine war, जिसमें कोविड पैंडेमिक के दौरान जो सिनेरियो रहा था उसे दिखाने की कोशिश की गई है। इसके डायरेक्टर हैं विवेक अग्निहोत्री, जिन्होंने द कश्मीर फाइल्स भी बनाई थी। बहुत डेकोरेटेड मूवी है, बहुत सारे अवार्ड्स मिले थे इसे। ऐसे ही अब वैक्सीन वॉर भी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आने के भी काफ़ी चांसेस हैं। और टाइम स्क्वायर जो है ये है न्यूयॉर्क में, यूएसए में। ICC has signed a sponsorship deal with which Indian bank? International Cricket Council, जिसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे दुबई यूएई में, इन्होंने इंडसइंड बैंक के साथ एक स्पॉन्सरशिप डील साइन करी है। अब आपको पता होगा कि india में वर्ल्ड कप चल रहा है, तो वर्ल्ड कप के जो स्पॉन्सर है आईसीसी के वो इंडसइंड बैंक ही हैं। The Union Cabinet approved expanding the Ujjwala scheme to how many million more connections? आपको पता होगा उज्ज्वला स्कीम 2016 में शुरू की गई थी, जब आठ करोड़ कनेक्शंस इसमें दिए जाने थे। उसके बाद 2021 में एक करोड़ कनेक्शंस इसमें और ऐड किए गए। फिर दो हज़ार बाईस में साठ लाख कनेक्शंस और दिए गए और अब 2023 में इसमें पिछहत्तर लाख कनेक्शंस अब और बढ़ाए जा रहे हैं, जिससे इस स्कीम के अंदर जो गैस कनेक्शन दिए जा रहे हैं उनका नंबर अब बढ़ के दस करोड़ से भी ज़्यादा हो जाएगा।
Which player has won the men's single title at Indonesia Masters 2023? Indonesia Masters badminton की एक चैंपियनशिप है जो इस साल नॉर्थ सुमात्रा में हुई थी। ये सुमात्रा, जावा, बोर्नियो ये सारे इंडोनेशिया में आइलैंड्स हैं। तो इस बार का जो खिताब है वो Indian badminton player Kiran George ने अपने नाम किया है। इन्होंने फाइनल्स में जापान के को ताकाहाशी को बहुत ही क्लोज मैच में बीट किया था। Which project was recently launched by the Indian Army for the welfare of ex-servicemen and families of martyrs? Indian Army ने एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जिसका नाम है प्रोजेक्ट नमन। इसके अंडर एक कॉमन सर्विस सेंटर बनाया जाएगा दिल्ली कैंटोनमेंट में, जिसमें हमारे जो एक्स सर्विसमैन होते हैं उनकी पेंशन रिलेटेड क्वेरी हो गई, या फिर हमारे जो जवान वीर गति को प्राप्त हो गए हैं उनके घर परिवार वालों के, उनके डिपेंडेंट्स के लिए एक ग्रीवांस रिड्रेसल सेंटर बनाया जाएगा। How much financial assistance will be given to the athletes of the state participating in the Asian Games by the Odisha government? अभी आपको पता होगा एशियन गेम्स होके निपटे हैं, 2022 में होने वाले थे हांगझाऊ चाइना में, लेकिन ये इस साल 2023 में किए गए हैं। इसमें india की अभी तक की सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस रही है, जिसमें india ने 28 गोल्ड मेडल्स के साथ टोटल 107 मेडल जीते हैं। इस बार जो india का कंटिंजेंट था उसमें 13 प्लेयर ओडिशा के थे, जिन्हें ओडिशा की गवर्नमेंट की तरफ से 10-10 लाख रुपए सबको दिए जाएंगे। Which bank will recently phase out the incremental cash reserve ratio ICRR? ये एक टेम्पररी मेजर होता है जिसे आरबीआई ने अभी के लिए फेज आउट कर दिया है। ये पहली बार यूज़ किया था जब 500 और 1000 के नोट बंद हुए थे डिमोनेटाइजेशन के टाइम पे, और उसके बाद अब दोबारा से जब 2000 के नोट बंद किए गए थे। इसमें होता ही है कि आरबीआई सभी बैंकों को बोलता है कि आपको थोड़ा सा कैश रिजर्व में रखना पड़ेगा, जिससे कि कभी इमरजेंसी में ऐसा हो कि कोई कस्टमर आपके पास, अ, अपना पैसा निकलवाने के लिए आए और आपके पास पैसा ना हो। ऐसा इसलिए क्योंकि डीमोनेटाइजेशन के टाइम पे लिक्विडिटी टूट जाती है, तो ये एक टेम्प्रेरी मेजर होता है, इसलिए आरबीआई ने अब इसे हटा दिया है। इसके साथ ही एक और बात मैं आपको बताता हूँ आरबीआई से रिलेटेड ही। इन्होंने अभी एक sovereign gold bond scheme launch की है, जिसके अंडर ये गोल्ड बेचेंगे। वो फिजिकल गोल्ड नहीं होगा, डिजिटल गोल्ड होगा। उससे फ़ायदा ये है कि आप उसे जैसे शेयर मार्केट में आप शेयर खरीदते हैं वैसे ही आप उसे खरीद सकते हैं। अब अगर आप फिजिकल गोल्ड लेते हैं तो उसमें ये रहता है कि आप उसे घर पे रखेंगे, खतरा रहता है। आप बैंक में रखते हैं तो आपको लॉकर लेना पड़ता है, उसका ब्याज आपको बैंक को देना पड़ता है। लेकिन अगर आप ये लेंगे, डिजिटल गोल्ड लेंगे, तो वो उसका बॉन्ड आपको मिल जाएगा और इसमें ब्याज आपको मिलेगा इसके ऊपर। तो ये तो फ़ायदे वाली बात है ना। तो ये याद रखना कि सोवरन गोल्ड बॉन्ड स्कीम भी आरबीआई भी लेकर आया था।
In which state did PM Modi dedicate railway projects worth more than 6400 crore? चौंसठ हज़ार करोड़ के ये रेलवे प्रोजेक्ट्स छत्तीसगढ़ में शुरू किए जाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने छत्तीसगढ़ के नौ डिस्ट्रिक्ट्स में क्रिटिकल केयर ब्लॉक्स के भी फाउंडेशन स्टोन रखे, जिसमें 50 बेड की फैसिलिटी अवेलेबल होगी, और एक lakh sickle cell counselling cards भी डिस्ट्रीब्यूट किए थे। अब छत्तीसगढ़ की बात हो रही है तो यहाँ के सीएम हैं भूपेश बघेल, गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदन। और छत्तीसगढ़ से नेशनल पार्क्स के बारे में भी कई बार क्वेश्चंस आ जाते हैं। यहाँ के जो फेमस नेशनल पार्क है जैसे इंद्रावती नेशनल पार्क हो गया, गुरु घासीदास नेशनल पार्क हो गया, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। Who has been appointed as the next High Commissioner of India to Australia? Australia के जो नए हाई कमिश्नर अपॉइंट हुए हैं उनका नाम है गोपाल बागले। ये ऑस्ट्रेलिया से पहले श्रीलंका में थे हाई कमिश्नर की पोस्ट पर, लेकिन अब इन्हें ऑस्ट्रेलिया का बना दिया गया है। इसके साथ ही हम दूसरी कंट्रीज़ के भी देख लेते हैं, जैसे यूएसए में है तरनजीत सिंह सांधू, रशिया में है पवन कपूर और चाइना में है Pradeep Kumar Rawat. Which country has rejoined the European Union science research programme Horizon Europe? ये प्रोग्राम जो है यूरोपियन यूनियन का है। सौ बिलियन डॉलर का ये साइंस बेस्ड प्रोग्राम है, जिसके अंडर जितनी भी कंट्रीज़ हैं यूरोपियन यूनियन में, उनमें जो भी साइंस के प्रोग्राम्स होते हैं उन्हें ये फंड करता है। तो इस प्रोग्राम को रीजॉइन कर रहा है यूके, यूनाइटेड किंगडम। आपको याद होगा 2020 में यूके ने यूरोपियन यूनियन को छोड़ दिया था, जिसे बोला गया था ब्रेग्जिट। तो अब तीन साल के बाद यूके इस प्रोग्राम को दोबारा से ज्वाइन कर रहा है। Which SPG officer who provided security to PM Modi has passed away? SPG यानी कि स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप, यही रिस्पॉन्सिबल होते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ india की सिक्योरिटी के लिए। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा तो फिर प्रेसिडेंट की भी सिक्योरिटी इन्हीं के हाथ में होगी? उसका आंसर है नहीं। प्रेसिडेंट के लिए अलग होता है ग्रुप, जिसे कहते हैं प्रेसिडेंट्स बॉडीगार्ड ग्रुप, पीबीजी। एसपीजी खाली प्राइम मिनिस्टर ऑफ india की सिक्योरिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इनके जो चीफ थे अरुण कुमार सिन्हा, वो एक बीमारी के चलते अभी उनका हाल ही में निधन हो गया था। Recently discussed mission Matsya 6000 is related with. Matsya 6000 एक नया मिशन है, चंद्रयान के बाद samudrayaan आया है। इसके अंडर एक सबमरीन बनाई जाएगी जो बे ऑफ बंगाल में 6000 मीटर डीप जाकर एक्सप्लोरेशन करेंगे। इसमें एक क्रू भी जाएगा जिसमें तीन लोग होंगे और माना यह जा रहा है कि 2026 तक इसे तैयार करके भेज दिया जाएगा। ओके गाइस, तो ये आपके 25 क्वेश्चंस हो चुके हैं। इसके बाद एक पार्ट और आएगा, आपके महीने के पूरे हो जाएंगी चार वीडियोस। इससे पहले जो दो वीडियोस आई हुई हैं उनका भी रिवीजन एक बार कर लीजिएगा। इसके बाद ही हम जल्दी से ही एक हफ्ते के अंदर ही अक्टूबर के सारे इंपॉर्टेंट current affairs को भी डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आपके पास जितनी वीडियोज़ हैं उन्हें ध्यान से देखिए, मन लगा के पढ़ाई करिएगा। And I will see you in the next class.